फूल खिला हूँ तेरे चमन में, माली तू याद कर धड़कन का ध्यान कर, माली तू याद कर धड़कन का ध्यान कर, आँख की खुमार का अनबोली पुकार का, फूल खिला हूँ तेरे चमन में। जब तक रहेंगे ये करुणा के साए, आँखों में सांसों में उमड़ा करेंगे जमाने, अपने पराग का छिपा ऊन कण भी देखा करेंगे सयाने। किरणों के रंग मेरे, किरणों के रंग मेरे, धरोहर है पास तेरे, मेहमान आज का कौम का समाज का, फूल खिला हूँ, फूल खिला हूँ तेरे चमन में। कल का खिला हूँ ये चिंता न करना, अपना हूँ सपना हूँ, युगों से हूँ तेरे हृदय का, धरती है साक्षी और अंबर गवाही, आकांक्षी तेरी विजय का। पतंगों की रीत हूँ, पतंगों की रीत हूँ, कोमल सा गीत हूँ, अभिनव प्रयास सा गहरे विश्वास सा, फूल खिला हूँ, फूल खिला हूँ तेरे चमन में। सोए मिलेंगे कदाचित ये सारे, कोई जो मांगे तो जगता रहूँगा सिराने, भुलाना न माली मुझे तोड़ लेना, पूजा में मुझको पिरोने। प्रलय के प्रहार सा, प्रलय के प्रहार सा, विप्लवी हुंकार सा, आएगा कारवां जीवन का मेजबां। फूल खिला हूँ, फूल खिला हूँ तेरे चमन में। माली तू याद कर, धड़कन का ध्यान कर। माली तू याद कर, धड़कन का ध्यान कर। आँख की खुमार का, अनबोली पुकार का, फूल खिला हूँ तेरे चमन में।
जय Sangh Shakti. ओम समानो मंत्र समिति समानी समानं मनः सचित्तमेषां समानं मंत्रम् अभिमंत्र एव समानेन वो हविषा जुहोमि। सबके विचार समान हो, चित मन से सब एक हो, ज्ञान सबको समान देता हूँ, समान सबका सत्कार हो। पूज्य तनसिंह जी रचित सहगान जो अभी हमने सुना, फूल खिला हूँ तेरे चमन में, उसमें Kshatriya युवक संघ का एक सन्निष्ठ स्वयंसेवक अपने गुरु पूज्य तनसिंह जी के प्रति अपना पूर्ण समर्पण का भाव व्यक्त करते कहते हैं कि आपके उद्देश्य की पूर्ति के लिए मेरा आप जैसे चाहे वैसा उपयोग कर सकते हैं। सामान्यतया अभिभावक, विशेष करके माता, ममता के कारण बच्चों को ऊंची आवाज़ में बोलती नहीं और बच्चों को जो अच्छा लगता है वो करने देती है। वो चाहती है कि मेरे बच्चों को कोई कष्ट न हो। समय है अध्ययन का और उस समय यदि बच्चे खेल रहे हैं तो माता चाहे कि खेलने दो ने, अभी खेलने के ये दिन है।
माता सदैव बच्चों का वर्तमान सुखी देखना चाहती है। वह शायद ही सोचते हैं कि ऐसा करने पर उसका भविष्य ये बिगड़ी जाएगा, उसमें कुछ गड़बड़ी हो सकती है, ऐसी चिंता वो माता नहीं करती। उसी तरह एक शिक्षक, एक गुरु नए नए शिष्यों के प्रति, विद्यार्थियों के प्रति नम्र भाव रखता है। साधकों के विकास के लिए साधना के जो नियम है उनका सुपरिपालन, अनुशासन, एकाग्रता, परिश्रम आदि जो गुण चाहिए वो यदि गुरु ढंग से मार्गदर्शन नहीं करते तो नए नए साधक अपने विकास के लिए लापरवाह होता है। उनको पता ही नहीं कि मेरा विकास किसमें है, वो गुरु जानते हैं। और यदि गुरु मोहवश या और कोई कारण से गलती करने पर अपने शिष्य को कहते नहीं तो साधक का भविष्य धुंधला हो जाता है। मगर अभी जिस साधक की हम बात कर रहे हैं वो एक जागृत साधक है और वो कहता है कि फूल खिला हूँ तेरे चमन में। साधक अपने को एक फूल का स्वरूप देता है। हम सब जानते हैं कि फूल में कई गुण होते हैं, उसमें सुगंध होती है, उसमें रस होता है, उसमें सौंदर्य होता है, कोमलता होती है। तो साधक अपने को जब फूल मानता है तो फूलों का गुण, फूलों के जो ये गुण हमने बताए वो होना चाहिए ना। तो साधक कहता है कि वे सब गुण मेरे में है, जो संस्कार आप श्री ने, पूज्य श्री ने मेरे में डाले हैं, सिंचित किए हैं, उसकी सुगंध चारों ओर फैल रही है। इसलिए लोग मेरी ओर आकर्षित होकर मेरे पास आना चाहते हैं। मेरे में रस है, वो है शक्ति का, वो शक्ति है ज्ञान की, भक्ति की, कर्मठता की। और वो रस चूसने के लिए, फूल का रस चूसने के लिए जिस तरह भ्रमरे आते हैं, मधुमक्खियाँ आती हैं, इसी तरह मेरा रस, मेरी शक्ति का उपयोग करने के लिए लोग मेरे पास आते हैं, मेरी सहायता मांगते हैं, मैं उपयोगी होता हूँ। और मुझमें सौंदर्य है, मैं सुंदर हूँ, मतलब शरीर की बात नहीं है यहाँ, मेरा मेरा सौंदर्य है कर्म सौंदर्य, ज्ञान सौंदर्य, भक्ति सौंदर्य, समर्पण का सौंदर्य और कोमलता भी मेरे मुझमें है। मैं कोमल स्वभाव का हुआ है हूँ, पत्थर जैसा कठोर, दूसरे की टांग तोड़ने वाला मैं नहीं हूँ। तो ऐसा फूल मैं तेरे चमन में खिला हूँ। तेरा मतलब पूज्य तनसी जी का, और तनसी जी का चमन का मतलब Kshatriya युवक संघ। तो एक साधक पूज्य तनसी जी के प्रति समर्पित होकर वो कहता है कि मैं आपके संग में पूर्ण रूप से खिला हूँ, तो माली तू याद कर। जब बगीचे में संभालने वाला जैसे माली होता है, इसी तरह Kshatriya युवक संघ के संभालने वाला पूज्य तनसी जी है। तो पूज्य तनसी जी को माली का संबोधन करके ये स्वयंसेवक कहता है कि माली तू याद कर, मतलब मेरा स्वीकार करे। और कहते हैं कि मैं ध्यान कर, याद करो और ध्यान करो। ध्यान किसका करना है? एक तो मेरी धड़कन का, जो मेरा हृदय धड़क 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 रहा है, वो धड़कन भाव की है, प्रेम की है, समर्पण की है। वो धड़कन का ध्यान करो, मतलब उस धड़कन को आप समझ लो कि मैं जो कहता हूँ वो गलत तो नहीं है ना, कोई झूठा तो नहीं है ना, कोई छलना तो नहीं है ना। और दूसरा ध्यान है आंख की खुमार का। मेरी आंखों में जो खुमारी है, कुछ करने की तमन्ना है, वो आप मेरी आंख में देख लें। आपको विश्वास में दिलाता हूं कि मेरी आंख में आप उस तमन्ना को, उस खुमारी को जरूर देख लेंगे। और तीसरा है अनबोली पुकार का। संघ के प्रति जो मेरा भाव है, मेरा समर्पण है, एक श्रद्धा है, उसका मैं कहीं ढंढोरा नहीं पीटता, उसकी बात किसी से कहता नहीं हूं, बिना बोले ये सब कुछ मैं करता हूं। तो ये उसका भी आप ध्यान कर लो। और आगे कहते हैं कि ये सब तो है, पर कब तक? कहते हैं कि जब तक रहेंगे ये करुणा के साये। आपकी करुणा, एक स्वयंसेवक अपने गुरु से प्रार्थना करता है कि जब तक आपकी कृपा, आपकी मेहरबानी, आपका आशीर्वाद मेरे पर रहेगा, तब तक मैं कुछ कर सकूंगा। और वो आशीर्वाद, वो करुणा कहाँ रहेगी? आंखों में, सांसों में। मतलब मेरी नज़र में केवल संघ और कुछ नहीं। और जो सांस लेता हूं, मतलब मेरे जीवन की प्रत्येक प्रक्रिया, वो सब संघ की आसपास ही घूमता रहता है, रहेंगे। तो उसमें ऐसा करते हैं तो उमड़ा करेंगे जमाने। जमाने का मतलब संसार। संसार में भावों का उफान आएगा। जब तक आपका आशीर्वाद मुझे मिलता रहेगा, आपकी कृपा मेरे पर बरसती रहेगी, तब तक इस संसार में भावों का उफान, मेरे जीवन में भावों का उफान आता रहेगा और कार्यशक्ति का ज्वार उछलेगा।
और मेरे खुद में और पूरे समाज में एक परिवर्तन की तेज हवा बहेगी। ये तब होगा जब आपकी करुणा मेरे पास होगी। तो मेरा दायित्व तो बन जाता है, आपकी कृपा तो है, आपका आशीर्वाद तो है, और इसके कारण जो कुछ होने वाला है, हो रहा है, उसमें मेरा भी दायित्व है। और वो दायित्व है अपने पराग का छिपा होना कण भी। फूल में पराग होता है ना, उसमें रस होता है, उसमें शक्ति होती है, उसमें कई कई चीज़ें होती है पराग में। तो मेरे में जो कुछ भी है वो बिल्कुल उसको मैं छुपाऊंगा नहीं, जिसको कहते हैं खुली किताब मैं हो जाऊं। आप सब कुछ देख ले मेरे अंदर, मुझे पूरी दृष्टि से आप स्वीकार कर लें। मेरा सब जो जो कुछ है वो संघ का है, समाज के लिए है, मैं अपने लिए कि जरूरत पड़ेगी कभी, इसलिए इस, इसका इतना बचा के रखूं रखूं, ऐसा मेरे मन में कोई अभी आता ही नहीं, बिल्कुल छुपाऊंगा नहीं। और आगे कहता है कि किरणों के रंग मेरे, किरण का मतलब मेरे जीवन की कई गतियां विधियां। आप जानते हैं ना कि वैसे सूर्य के किरण सफेद दिखते हैं, मगर उसमें सात रंग होते हैं, लाल, नीला, पीला, हरा, नीला, जामुन के कलर के। इस तरह की मेरे जीवन में भी जो रंग है, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे शारीरिक हो, पारिवारिक हो, आध्यात्मिक हो, संघ निष्ठा की बात हो, कर्मशीलता की बात हो, ये सात रंग मेरे, ये धरोहर है पास तीरे, ये मैं आपको सौंप देता हूं। मेरा कुछ मेरे पास मेरा है ही नहीं, है सब कुछ आपका ही दिया हुआ, और आपका आपको अर्पण तो धरोहर के रूप में आपको मैं दे देता हूं, और आप चाहे उसका जो उपयोग करना चाहे कर सकते हैं।
तो ये पूर्ण समर्पण की बात है। अभी हमको भी सोचना चाहिए ना, क्या ऐसा हम साधक है जो पूर्ण रूप से संघ को समर्पित हो? इसका मतलब ये नहीं कि हमको परिवार को हमें परिवार को छोड़ देना है, अध्ययन नहीं करना है, नौकरी धंधा करके कमाना नहीं है, माता पिता माता पिता की सेवा नहीं करनी है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये सब कुछ करते हुए भी मेरा जीवन का केंद्र एक Kshatriya युवक संघ है। ऐसा अपने आप को जरा पूछ ले, आत्मावलोकन तो करना ही चाहिए ना। फिर केवल ऐसे साधक की बात करते हैं, वह बहुत समर्पित व्यक्ति है, बहुत बड़ा साधक है, मगर वो तो है, मगर मैं हूं कि नहीं, ये भी मुझे सोचना चाहिए ना। और आगे कहता है कि मेहमान न आज का, मैं कोई मेहमान बनकर नहीं आया हूं। हम जानते हैं ना, मेहमान तो आते हैं और चले जाते हैं। मेहमान की हम स्वागत आगता स्वागत करते हैं। हमारे घर पे आए हुए मेहमान की कोई हमारे घर के प्रति कोई जवाबदारी होती नहीं, वो आता है मेहमान और चला जाता है। तो मैं आया हूँ, संघ में आया हूँ, तो मेहमान बनकर नहीं आया हूँ, मैं चले जाने वाले चले जाने वाले नहीं हूँ। और यहाँ मेरे कोई चाह नहीं है कि मैं मुझे इस तरह का रखना चाहिए, मुझे ये चाहिए वो दो, ऐसी कोई मेरी चाह नहीं है। मैं तो कौम का हूँ, समाज का हूँ। तो ये हमारी जाति, हमारा समाज, उनका जब मैं हूँ तो वो चाहे ऐसा मेरा उपयोग कर सकते हैं। और एक और प्रार्थना है, एक समर्पित साधक अपने गुरु से प्रार्थना करता है कि कल का खिला हो चिंता न करना, आप ऐसा मत सोचना। साधक गुरु से प्रार्थना करता है कि आप ऐसा मत सोचिए कि एक नया नया आया है बेचारा, अभी इसका खेलने के इसके खेलने के दिन है, अध्ययन के खेल है, दिन के दिन है, तो करने दो, ऐसा मत सोचना। और इसलिए आप ऐसा मत सोचो कि अभी उसको और खिलने दो ने, अभी सुगंधित करने होने दो ने, अभी उसको आगे विकास के लिए जाने दो ने। नहीं, ऐसा सोचकर आप मुझे तोड़ने में, तोड़ लेने में हिचकिचाए मत मत। ये एक पूर्ण समर्पित स्वयंसेवक की बात है। और कहता है कि अपना हूँ, सपना हूँ, मैं आपका हूँ, और आपका जो सपना है Kshatriya संघ के माध्यम से जो आपका सपना सिद्ध करने के लिए आप जा रहे हैं, उस सपने का मूर्ति मूर्तिमंत स्वरूप मुझे देखो लो ने, मुझमें देखो आपका सपना कि यही व्यक्ति है जो मैं चाहता हूं, जिस समाज को जिस स्वरूप में मैं स्वरूप में देखना चाहता हूं, इसका प्रतिबिंब इस साधक में है। तो मैं आपका सपना हूं। और आगे कहता हूं जो युगे से हूं तेरे हृदय का, आजकल का नहीं हूं। और ये भी याद रखना चाहिए कि यदि हमने पूर्व जन्म में ऐसे अच्छे कार्य नहीं किए हैं, संस्कृति, धर्म, मानवता के लिए कभी कुछ नहीं किया, तो इस जन्म में Kshatriya संघ में आना, रहना और काम करना वो संभवित नहीं है। तो साधक को पूरा विश्वास है कि मैं तेरे हृदय का, मतलब पूज्य तनसिंह जी का हृदय का मैं युग से हूँ, बहुत लंबे समय से हूँ। तो हृदय में तो पवित्र भाव होता है, ईश्वर का वास होता है, प्रेम है उसमें, उसमें भाव है, समर्पण का भाव है, त्याग का भाव है, बलिदान का भाव है। तो ये भाव का मूर्तिमंत स्वरूप मुझे आप माने। और साधक कहता है कि आपके सपने का मूर्तिमंत स्वरूप के रूप में मुझे देखे और आपका जो सपना है उसका प्रारंभ मुझसे करे, मुझे प्रतीक के रूप में आप खड़े कर दो।
मैं युगों से है आपको समर्पित हूँ, मुझे माध्यम बनाकर आप अपना कार्य सिद्ध करो। जैसे श्री कृष्ण ने अर्जुन को माध्यम बनाया था, श्री कृष्ण खुद कर सकते थे, पर अर्जुन को माध्यम बनाकर अपना स्वप्न सिद्ध किया। तो एक समर्पित साधक कहता है कि आप सब कुछ करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं, पर मुझे एक मौका दो, मुझे एक निमित्त बना दो, तो आपको एक सहायक के रूप में मैं कुछ कर सकता हूँ। और ये जो मैं कहता हूँ, ऐसा नहीं कि मैंने चारों ओर इसकी बात सबको बता दी है, इसका कोई साक्षी नहीं है, कोई साक्षी नहीं है कि नहीं है। कौन है? धरती है साक्षी, अंबर गवाही। जिस धरती में, धरती पर मैं चलकर जो प्रवृत्तियां कर रहा हूं, वो धरती मेरे कार्य की साक्षी है। और अंबर गवाही मतलब मेरे जो ऊंचे विचार है, अंबर का मतलब आकाश, तो ऊंचे मेरे इतने आकाश जितने ऊंचे मेरे विचार, वो आकाश जान गया है कि इसका, इसके विचार चिंतन कितना ऊंचा है। तो आकांक्षी तेरी विजय का, बस मैं चाहता हूं आपकी विजय हो, और आपकी विजय में हमारी विजय तो है ही, पूरे समाज की विजय है, आपका व्यक्तिगत विजय की कोई स-, कोई बात ही नहीं। आप अपने लिए तो कुछ करते ही नहीं, पूरी संस्कृति, धर्म, पूरी मानवता के लिए आप जो कुछ कर रहे हैं, तो उस कार्य में आपकी विजय हो, ये मेरा, मेरा, मेरी आकांक्षा है। और आगे कहता है कि मैं पतंग की, पतंगा की रीत हूँ, पतंगों की रीत हूँ, कोमल सा गीत हूँ। मुझे आप किस दृष्टि से देखें? एक साधक अपने गुरु से प्रार्थना करता है कि आप मुझे एक पतंग की तरह देखो। पतंग का आप जानते हैं कि ज्योत पर अपने आप को समर्पित करके जला देता है, अपना कुछ नहीं रख, रख, रखता।
उसी तरह मैं पतंगे के रूप में आपको पूर्ण समर्पित हो जाता हूँ। संघ के लिए ही मेरा सब कुछ है। और कहता है कोमल सा गीत हूँ, गीत में माधुर्य होता है, कोमलता होती है, तभी तो लोग सुनने, सुनना चाहते हैं। कठोर रुक्ष स्वर में गाया गया कोई गीत कोई सुनना नहीं चाहता। इसमें सौंदर्य, कोमलता, समस्वरता होनी चाहिए, तो तभी गीत बनता है। ऐसे गीत को लोग सुनना चाहते हैं। तो ये मैं हूं। और अपना अधिक परिचय देता, देता हुआ वो साधक कहता है कि अभिनय प्रयास सा गहरे विश्वास सा मैं हूं। जो आपका जो प्रयास है ये अभिनव है। इससे पहले कभी इस तरह का Kshatriya युवक संघ की स्थापना करके किसी ने समाज के लिए कुछ काम किया, ऐसा उदाहरण तो मिलता ही नहीं। तो आपका जो समाज के लिए ये जो कार्य है वो अभिनय है, बिल्कुल नया नया है। वो अभिनव का मूर्त स्वरूप मुझे देखो और साथ साथ मैं गहरे विश्वास का हूँ। मेरे पर आप पूर्ण रूप से विश्वास करें। मैं आपकी इच्छानुसार संघ के लिए काम करूँगा और ये जो आप काम कर रहे हैं उसमें मैं पूरी पूर्ण रूप से सहयोगी बनूंगा। ऐसा विश्वास आपका होना चाहिए। और इसके लिए मेरा सब कुछ आपको समर्पित है, मेरा कुछ है नहीं। तो इस सैगान से हमें ये सीख मिलती है कि यदि इस तरह का हम साधक बन है तो हमें अपने गुरु को, पूज्य तनसिंह जी को विश्वास दिलाना चाहिए कि मेरे पर विश्वास रखो कि मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा, इस कार्य में आगे ही आगे जाता हूँ, मैं कभी किसी गलत राह पर नहीं जाऊंगा। ये भी हमारा गुरु का हमारा पर विश्वास होना चाहिए। और मेरी अपनी इच्छा के कारण मैं कुछ नहीं करूँगा, आपकी जो इच्छा है उसके विपरीत मैं विपरीत कुछ भी नहीं करूँगा। ऐसा विश्वास एक बार गुरु को हम पर हो जाए, गुरु का पूज्य Tan Singh जी का हम पर आशीर्वाद उतरे, तो जीवन में और चाहिए भी क्या। हम सही अर्थ में फूल बनकर हमारा जीवन पूरे समाज के लिए, मानवता के लिए, संस्कृति के लिए बन, बना रहे, ऐसी हृदय की प्रार्थना के साथ सबको जय Sangh Shakti.